आपके पास और इस भी सीधा लिये चलते हैं व्रदानुंत्री नरेंद्र मोधी, ट्रेनी आईपेस आफिसर को मंत्र दे रहे हैं IIT से सिख्षा की और सिविल सर्वीस में हुमेनिटीज को चुना आप ऐसी सिवा में हैं जो कठोर माने जाती है और आपको संगीत से भी प्रेम है पहली नजर में ये विरोधाबास लग सकते हैं लेकिन ये आपकी बहुत बड़ी ताकत भी बन सकते हैं अपने इस ताकत को आप पुलिस से वा में बहतर लेडर्सिप देने के लिए काम में लाएंगे यही मेरी शुक्तामना है धन्यवाज स्रीमान अब मैं अनुरोध करूँगी अपने साथी प्रशिक्षु अधिकारी श्री रोहन जगदीश से कि वो अपना परिच्चे दे और अपना आपके साथ बार्दालाब शुरू करे जैन श्रीमान मेरा नाम रोहन जगदीश है मैं बारतिया पोलीस सेवा दोहजार उननीस बाज का प्रशिक्षु अधिकारी हूँ मुझे करनाट का कैडर आवंतित हुआ है मैं बाइंगलोर का मोल निवासी हूँ और मैं बाइंगलोर विश्वविद्यालाए का युनिवर्शी लौ कॉलेचे लौ डिग्री कसना तक हूँ मेरा पहला प्रतम पसंद बारतिया पोलीस सेवा था इसकी मुक्यकारण मेरा पिता जी थे उन्होंने करनाट का राजय के पोलीस में 37 साल का सेवा किया है ये मेरे बहुत गर्व के बात है तो मैंने भी उनके तरह बारतिया पोलीस सेवा में मेरा सेवा करने के लिए मैं इस सेवा का चुना हूँ जैन श्रीमान रोहन जी आप बंगलोर के हैं हिंदी भी काफी सीख ली है और एक लॉग रेजुएट भी है आपने पॉलिटिक्स और इंटरनेशनल रिलेशन्स को भी अध्यन किया है इस ज्यान का आप आज की पुलीस व्यवस्था में क्या रोल देखते हैं श्रीमान मैं जब ट्रेनिंग में जॉइन किया था उस टाइम पे ही मैं हिंदी सीखा है तो मैं इसके लिए बहुत ट्रेनिंग के लिए आबारी हूँ और मैं पॉलिटिकल साइंस और इंटरनेशनल रिलेशन सीखते वक्त सिर्फ इंडिया का इंडिया को लोकलाज है बट इन्टरनेशन भी है तो इस नॉलिट से रेलेशन रखना और अन्य हम्ने क्राइशनल कौ सॉल्फ करना किन्टरिशम नकसलिजम और ड्रक्स का मामले में सॉल्फ करना लिग होता है आपको जो ट्रेनिंग मिली आपको क्या लगता है क्योंकि आपने अपने पिता जी को देखा है जिन्दगी पूरी आपकी ये पूलीस बेड़े के बीच में ही बीती है लेकिन आप स्वेम खुद इस ट्रेनिंग माये तो आपको क्या फिल हो रहा है मन में एक संतोस हो रहा है आपके पिता जी ने जो आपसे अपेच्छाय की होगी उसको पूरा करने के लिए छमता है आपकी दिखती होगी और आप पिता जी कंपरिजन करते होंगे कि उनके जमाने में ट्रेनिंग कैसी होती थी आपके जमाने में कैसी होती है तो आपके दोनो के बाद वो SP के रांक में रिटायर भी हो चुका है सर तो जब मैं अकाड़मी पहुंच रहता है उन्होंने बोला था कि पोलिस रेनिंग बहुत कट-इन होता है और बहुत मेनत करना पड़ेगा तो मैं आते हैं अंदर एक एक Michael Angelo का एक वाक्य लिखा है सर उसमें बोला है हम सब के अंदर एक statue ऑल्री है एक शिल्प है हम अकाड़मी के द्वार उस शिल्प को एक स्टोन से निकालना पड़ता है ऐसे ही हमारा निर्देशक सर और हमारा सब faculty हमको train करके हमारा अत्य बहुत रीन शिल्फ बनाया है तो हम इस शिल्फ लेकर हमारा देश को सेवा करेंगे अच्छा इस training को और बहुतर करने के लिए क्या करना चाहिए कोई सुजाव है मन में जिखाएव है यातर हवी सोने के सुना तुना है कि बहुत कटिंतपा बार कर Jaach ved identify और शबर से कशेटेंजोव के य कुपा है और हमारे हमारे तो य हमारे सोच रखकर ही ट्रेइनिंग कर रहा है और हमको international standards पर training कर रहा है तो मैं बहुत कुछ हूँ इस training से रोण जी मुझे बताया गया है कि आप अच्छे swimmer है और आपने academic के पुराने सारे record भी तोड़ दिये हैं जाहिर है आप आजकल ओलेंपिक्स में भारत के खिलाडियों के अच्छे production को भी बराबर follow कर रहे होंगे आने वाले समय में पुलीस सेवा से better athletes निकालने के लिए या फिर पुलीस के fitness बल को सुधारने के लिए आपके मन में कोई विचार आता है कि आज आप देखते होंगे कि इसके बाद पुलीस का जरा बैठना उठना चलना सब जरा कुछ अलगी ने जराता है आपको क्या लगता है सर अकैडमी में हम को fitness का एक बहुत ध्यान दे जाता है सर तो इसलिए मेरा सोच है कि हम यहां समय बिताने के बाद एक fitness का एक सिर्फ training में ही नहीं सर बट हमारा जिन्दगी में एक पार्ट हो जाते है सर अभी भी मेरे को शायद क्लास नहीं है तो मौनिंग पीटी नहीं है तो भी मेरे को पांच बज़े मैं उठ जाता है हम सिर्फ आपके fitness ही नहीं बट सबको fitness करके पूरा इंडिया को fit रखने का कोशिश करना है शिवान चलिए रोहन जी मुझे आपसे बात करके अच्छा लगा fitness और professionalism हमारे पुलीस की एक बहुत बड़ी जरुरत है और मुझे लगता है कि आप जैसे उत्साई युवा इन रिफॉर्म्स को और आसानी से पुलीस सिस्टिम में लागू कर सकते हैं पुलीस अपनी फोर्स में fitness को प्रमोट करेगी तो समाज में भी युवा फिट रहने के लिए प्रिदित होंगे बेरी आपको बहुत सुब कामना है जैन श्रीमान धन्यवाल श्रीमान इसी श्रंखला को बढ़ाते हुए अब मैं आम अंत्रत करती हूँ श्री गौरव राम प्रवेश राय को कि वह आपके समक्ष अपना परिचे रखे और समवाद करें जैन सर मेरा नाम गौरव राय है मैं महराशा के अमरावती जिले का निवासी हूँ और मुझे 36 काडर आवंडित हुआ है मैंने कॉलेज ओफ इंजिनेरिंग पूने से सिविल इंजिनेरिंग की है और इंडियन पुलिस सर्विस से पूर्फ मैं इंडियन रेलवेज में कारियरत था गौरो जी मुझे बताया गया ति आप तो सत्रंज की खेलाडी है बहुत अच्छा खिलते हैं बोलते हैं सत्रंज जी सर आपको जीतना ही जीतना है वैसे आपने सोचा कभी कि आप राधियों को काबू करने में आपका सत्रंज का घ्यान क्या काम आ सकता है यह सर मैं क्योंकि शत्रंज खेलता हूं तो मैं हमेशा इसी तरीके से सोचता हूँ मुझे जैसे चत्रंज काडर अलोट हुआ है और वहां पर लेफ्ट विंग एक्स्रेमिजम उपर में है मावाथ तो उसमें सर मुझे हमेशे यही लगता है कि शत्रंज में दो चीज होती एक स्ट्रेजी और एक टैक्टिक्स तो हमेशा अपने फॉर्स में और पॉलिशी में ऐसी स्ट्रेजी हो जो उनको टैकल कर सके हैं और ओपरेशन के तुरू हम ऐसे टैक्टिक्स का इस्तिमाल करें जो कि हमें टेनिंग अकेड़मे में भी सिखाया गया है इस तरीके से operations करें कि हमारी कम से कम losses हो और हम जादा से जादा इन लोगों पर attack करके इनको रोग सके गरोज आपने बताया कि आपका करेडर 36 गर एरोट हुआ है और वहां की स्थिती के विशे में आपने उलेक किया वहां लेफ्विंग एक्ष्री मीजियम की स्थिती भी है और आप उसे परिचीत भी है ऐसे में आपकी भूमिका और भी एहम है आपको कानून व्यवस्ता के साथ साथ जन जातियक शेत्रों में विकास और सोशल कनेक्ट को भी सपोर्ट करना है आपने इसके लिए जब अमरावती मे है तो आपको उसका कोई अनुभव है क्या को स्कूल लाइफ में कॉलेज लाइफ में क्योंकि एक शित्र ऐसा है जहां इन चीजों के भी बहुत ज़रुत पड़ती है यह सर भाईती सरकार की जो दो तरफा रणनीती है विकास की और सिक्यूरिटी पॉइंट ओफ यूस है तो क्योंकि सर मैं कॉलेज में था तो मैं सिविल इंजिनियर हूँ तो मैं यह समझता हूँ कि मैं नकसल लेफ्ट विंग एक्स्रेमिजम को खतम करने के लिए विकास ही एक रास्ता है और विकास के लिए सबसे पहले अगर हम सोचे तो हमारे दिमाग में रेल, रेल, रोड, रेलवेज, घर, बेसिक सिविल फैसिलिटी जाती है तो मैं यह समझता हूँ कि अगर मैं सिविल इंजिनियर हूँ तो मैं अपने इस नौलेश का अच्छे से उप्योग कर पाऊंगा चत्तिस गड़ मैं आप गड़ चिरोली विशेक मैं भी काफी कुछ स्टड़ी करते हूँगे महराष्ट के हैं तो यह सर उसके बार में भी मालूम है बड़ा तो गरोजी आप जैसे युवा अपसरों पर बहुत बड़ी जिम्मेदारी है साइबर फ्रोड्स हो या फिर हिंसा के रास्ते पर गए युवाओं को मुख्य धारा में लाना हो बीते स्भावत परिश्रम करके माववादी हिंसा को हम सिमीत कर रहे हैं आज जनजातिय क्षेत्रों में विकास और विश्वास के नए सेतु बनाये जा रहे हैं मुझे विश्वास है कि आप जैसी युवा लीडर्सिप इस काम को तेजी से आगे बढ़ाएगी मेरी आपको बहुत शुब कामना हैं मैंने आपकी विश्वे में जाना सुना आपको एक मैं ऐसे ही अड़वाईज देना चाहूँगा कि अपनी और वो अपनी ड्यूटी से जूड़ा हुआ नहीं है आपको जहां भी ड्यूटी का आफसर मिले सब्ता हमें एक घंटा किसी ने किसी गर्ल स्कूल में जाकर के उन बच्चियों से ऐसे ही गपसप कीजिए यह जीवन भर इसक्रम को बनाए रखिए सब्ता हमें एक घंटा किसी ने किसी गर्ल स्कूल में जाना उन बच्चियों से मिलना बाते करना उनसे चर्चा करना और दूसरा हो सके अगर योगा की आपकी प्रेक्टिस चल कंटीनू रहती है तो कहीं खूले बगीचे में बच्चियों के लिए आप इन दोनों राज्यों में सामाजिक चेतना की लहर को मजबूत करने में अपनी भूमी का बहुत बखुबी से निभा सकती है आपकी जो कॉम्मुनिकेशन की पढ़ाई है जो समझ है वो आज पूलीस की एक बहुत बड़ी जरुरत है उमीद है कि इसका भी आप भरपूर प्रयोग आने वाले समय में करेगी मेरी आपको बहुत बहुत शुब कामना है दन्यवाज सर्ण जाइन सर्ण थेमान इसी क्रम में अब मैं अमंत्रत करती हूं अपने साथी प्रक्षिक्षुक अधिकारी श्री निदिनराज पीको कि वह आपको अपना परिच्य दे और आपसे वार्दलाप चारी रखे जाइन सर्मक्रश्वाण ऑनारे शिर्मान ऑट्रोड़ी जाइन सर्ण झायन सर्मक्रण मैं अन्धिन्राज दिषीक्षिक्य फिर रखे लाग्स इख चर्ण प्राष्ग्य बहुत मृतलर झे प्रग्रख्य फिर भ्रू चयर गिक्र चंप gym यह ब्लाएंट बेलों टेडिक्ट तासरकूट और जूए बाट अगाल प्रॉट इस बात्र अफ बाट विस्वेड आटो लाट टूए ए लग तो शूट थीमकाट्ट अगाट अगाट्ट आट्ट अगाट। इसे चुट अब्स ट्ट टूएट्साब। फोरी हीजेट, कर्टोरी तुब से लिए जिए थाफड़स्टेश्स, और टीकीट एक टीटूरूरस, का लिए जिए खिम्सक्राइट डराघ्टुट्टूर्डूर्ट टूरुटार अच्वार्टूर्टूर्स पीजए्टूर्टूर्स टूर्फिन टूरी कोई अचिए वरेइगी और अधने हैं लिग इट रुट अट अथा फॉर्ट जी एंट है वी ऑल्विव स्टी जी खॉट अव्यकों एंट रस्ते हैं जी ओडाव भॉर्ट प्रसूर्थ निस्ति को और अगरनेश का प्रसुट परॉटेशन नहीं है विज एड जया दिएंट болكن भीत्पनेक्टव प्वेपल एसर, लॉंटेग बड़्चिव पर्सुए अवर्णस इस करदेशी आवर्नसी आवर्णसी आटीजिए जो चंतिनो जो पर्सुए इस पैसन आवर्स वें इन जार्विस this will also help you develop a deep connect with people yes sir i wanted to pursue that also sir like i think for creating awareness in the society a police officer should know how to communicate to the society i think teaching is one of the way so with which we can communicate properly with the students and with the general public sir विश्वाल दे बेस्ट तैंकि सर जैन सर जैन इसी शंक्रा को आगे बढ़ाते हुए अब मैं आमन्तित करती हूं डॉक्टर नवजोज सिमी को कि वे है महाद्य के सामने अपना परिचे रखें और वाटला कुछ जारी रखें जैन श्रिमान मेरा नाम नवजोज सिमी है मैं पंजाब के गुर्दासफुर जिले से हूँ और मुझे बिहार काडर अवंटित हुआ है सर मैंने डेंटल सर्जरी में सनातर की डिग्री लुध्याना से की है मेरी डिस्ट्रेक्ट ट्रेनिंग पटना में हुई और इसे दोरान म मेहला पुलिस करमचारियों की बढ़ती संख्या साहस और प्रेना से में काफी उतसाहित हुई जैहिन श्रिमान नवजोजी आपने तो लोगों को दात दर्थ से लाहत दिलाने के लिए दातों की सहेठ ठिक करने का जिम्मा उठाया था ऐसे मैं देश के दुश्वनों के दात खटे करने का रास्ता आपने क्यों चुना सर मैं सिविल सर्विसिस की तरफ सर मेरा जुकाव काफी पहले से ही था और सर एक डॉक्टर का काम और एक पुलिस का काम भी लोगों की पीड़ा को दूर करना ही होता है सर तो सर मुझे लगा कि मैं सिविल सर्विसिस के माध्यम से और भी एक बड़े प्लैटफॉर्म पर रहकर लोगों की समस्याओं के सामधान में अपना योगदान दे सकती हूँ आपने पुलिस फोर्स ज्वाइन की है तो यह सिर्फ आपके लिए ही नहीं देश में बेटियों की नई पीडी को भी प्रेरित करने वाली है आज पुलिस में बेटियों की भागिदारी बढ़ रही है इस पार्टिसिपेशन को बढ़ाने के लिए आपका कोई सुझाव हो और आपकी कोई अनुभव हो तो मैं जरूर सुनना चाहूँगा सर अभी हमारी डिस्ट्रिक प्रेक्टिकल ट्रेनिंग के दारान बेहार कुलिस अकेडमी राजगीर में हम लोग ट्रेनिंग में थे सर वहां पर विमेन कॉंस्टेबल्स का एक बहुत ही बड़ा बैच था उनके साथ इंट्रेक्शन करने का मुझे मुझे मुका मिला तो सर मैं इतनी जादा साहित हुई कि वो सब लड़कियां आगे पढ़कर बहुत कुछ बना चाहती थी तो सर मुझे बहुत अच्छा लगा और मैंने ये सोचा कि जब भी मैं अपने कारे में अपने फील्ड में जाऊंगी तो मैं लाओं के लिए मैं जरूर कुछ करूंगी ताकि उनकी एजुकेशन में स्पेसिफिकली कोई कमी ना सके सर जैसा भी हो सका मैं उनके लिए जरूर कुछ करूंगी देखिए नवजोजी बेटियों का जादा से जादा पुलिस फोर्स में आना देश के पुलिसिंग सिस्टिम को मजबूत करेगा पंजाब हो या बिहार आप तो महान गुरू परमपरा के राज्यों को कनेक कर रही हैं और गुरू तो कह गए हैं कि मैं काहू को देट नहीं नहीं भय मानत आन यानि सामा निमानवी को ना तो हमें डराना है और ना किसी से डरना है मुझे विश्वास है कि आप इसी प्रेणा से आगे बढ़ेगी और पुलिस सिवा को और अधिक समावेशी और समेदन जिल बनाने में सफल होगी मेरी आपको बहुत सुब कामना है धन्यवाद सो जहिल सो धन्यवाद श्रीमान अब मैं निवेदन करती हूं श्री कोमी प्रताप शिविक शोर से कि वह अपना परेचे रखे और आपसे आपके समक्ष अपने विचार व्यक्त करें जहिल स्रीमान मेरा नाम के पिएस किशोर है और मैं आंधरा के निलोर जिले से हूं और मुझे आंधरा का काडर अवंतित हुआ है मेरी इंजिनेरिंग ऑट और बायो टेकनोलिजी में बीटेक और एंटेक किया है उसके बाद पॉलिस सर्विस जाइन करने के पहले में चार साल बॉस सेंटर फर आर्टिविशल इंटलिजिएंस में काम किया है ज़र और मुझे लगता है कि टेक्नोलोजी को अगर अच्छी सरह से हम यूज करेंगे बहुत सारे पुलिस में जो चालेंजेस हैं जैसे मान पाउर शॉर्टेज वगरा है ये फिशेंसी के चालेंजेस हैं हम बहुत अच्छी तरह से सॉल कर सकते हैं प्रताप आप financial background से हैं ऐसे में आज financial frauds की चुनोती है ट्रेनिंग के दोरान उससे निपटने के लिए आपको कोई innovative ideas आते हैं क्या विचार आते होंगे मन में काफी कुछ जरूर्द सर हमको बहुत अच्छे investigation में financial frauds को investigate करना consequence loss है उनको परिचे किया गया है और कास करके जब हम field training में थे करनूल जिले में साइबर क्राइम में हमारे बच्चे और महिलाओं को जो elements है उनको बहुत निशाना बनाते रहते हैं और इसके लिए थाने के स्थर पर क्या काम हो सकता है इससे जुड़ा कोई सुझाव क्योंकि आप artificial intelligence को जानते हैं आप technology के व्यक्ति हैं finance का background है तो इसमें कोई सुझाव आपके मन में आता है अभी लगता है कि हाँ इसमें ऐसे जाना चाहिए इसमें जो भी नया नया cyber fraud हो रहा है जिसका तरीके हो रहा है हर दिन हम newspaper में उस और अपने local city channel में बोलते थे और यही काम हम जो vulnerable groups है जैसे colleges है जो नया नया smartphone लेके आ रहा है और उनको हर हफते में एक session ऐसे करते थे और दूसरा continuously महीने में एक बार एक webinar जैसे कंडर्ट करते थे जहां लोग अपने मन से जॉइन करते थे और सबसे ज्यादा मुझे लगता है कि यह जो क्राइम जिस हिसाब से होता है उसको हम लोगों तक पहुंचाना है ताकि वह पहले ही जागरू हो देखिए प्रताब digital technology बहुत inclusive technology है जो सब को जोड़ती है और गरीब बंचीज सोसी तक भी सुवीदा और संसाधन पहुंचाने में बहुत मददगार है और यह हमारा भविश भी है लेकिन इसके साथ साथ इसमें cyber crime को भी बहुत बड़ा खत्रा बना दिया है विशेश रुप से financial force एक बड़ी चुनोती है इसने अपराद को थानों जीनों राज्योके की सिमा से बहार निकाल कर नई राष्ट्री और अंतराष्ट्री चुनोती बना दिया है इससे निपटने के लिए सरकार अपने स्तर पर अनेक कदम उठा रही है लेकिन इसमें पुलीस को भी नीत नए इनोवेशन करने होगी है डिजिटल एवर्नेस को लेकर खाने के स्तर पर विश्यस अभियान चलाए जा सकते हैं इसके अलावा मेरे आप सभी युवां अफसरों से यह आगर रहेगा कि आपके पास भी अगर इस विशह में कोई सुझाव हो तो आप मेरे तक जरूर पहुंचाईए हो मिनिस्ट्री तक पहुंचाईए क्योंकि आज जो यंग फोर्स हैं जिनको इसके आप बैग्राउंड होने के कारण उनके विचार इस लड़ाई में बहुत काम आ सकते हैं चलिए प्रदाब बहुत बहुत शुपकामना है आपको जैन सर दन्यवाज श्रीमान अब मैं मित्र राष्ट माल आदीव के पुलिस अधिकारी श्री मुहम्मद नाजिम से अनुरोथ करती हूं कि वे मान्नी प्रदान मंत्री जी से अपने अनुभव साजा करें Good morning, Honorable Prime Minister Sir. I am Chief Inspector of Police Mohamed Nazim from all this police service. It is a matter of great pride and privilege to have an opportunity to speak about my experiences in the memorable journey in Sardar Vallabai Patel National Police Academy with 2019 batch of Indian Police Service. During the last two years of our training, our professionalism, fitness and competence as a police officer have improved tremendously. Officers from Maldives has been undergoing training in this academy since 1998. Our current Chief of Police Mohamed Hamid along with the most senior leadership are also proud alumni of this prestigious academy. Sir, the two years of training has enhanced our personality not only as a uniformed police officer but also has made us a better human being. The bonhomie with Indian batchmates and other foreign batchmates is incredible and we have enjoyed every single moment in this academy. We have made many friends with Indian officers and we plan to remain in touch with them. We have really enjoyed the time spent here. I take this opportunity to extend our heartfelt gratitude to the Indian government for providing us with this valuable opportunity. Thank you, Sir. Najeeam. Najeeam. Najeeam, what do you find common between India and Maldives? Sir, culture and food is very similar to us, Sir. We have officers from Nepal, Bhutan and Mauritius. Did this help you gain some insight about those nations too? Yes, Sir. It really helps. We have interact with all our fellow foreign officers and we have good knowledge about their policy and the system, Sir. Okay, Najeeam. Wish you all the best. Thank you, Sir. Thank you, Sir. Thank you, Mr. Jain. Thank you. मुझे मालदीव के प्रक्टूति प्यमी लोगों से मिलकर बहुत आनन्द आता है, मालदीव भारत का पडोसी ही नहीं, बलकि बहुत अच्छा मित्र भी है, भारत मालदीव में पुलीस एकडेमी बनाने में भी सहयोग कर रहा है, अब तो मालदीव क्रिकेट के लिए भी अप मुझे विश्वास है कि भारत में आपके ट्रेनिंग मालदीव की पुलीसिंग को मजबूत करेगी और भारत मालदीव रिस्तों को भी समुरुद्ध बनाने में बहुत मदद करेगी, बहुत बहुत शुब कामना है धन्यवाज श्रीमान, समवाद के इस कारेक्रम को आगे बढ़ाते हुए मैं आपसे सविन्य निवेदन करती हूँ कि राष्ट सेवा हेतू तत पर हम परिविक्षादीन अधिकार्य को संबोधित कर हमारा मार्ग दर्शन करें आप सभी से बात करकर मुझे बहुत अच्छा लगा मेरा हर साल ये प्रयास रहता है कि आप जैसे युवाज साथ्यों से बातचित करूँ आपके विचारों को लगातार जानता रहूँ आपकी बातें आपके सवाल आपके उत्सूपता मुझे भी भविश्य की चुनवतियों से निपटने में मदद करती हैं साथ्यों इस बार की ये चर्चा ऐसे समय हो रही है जब भारत अपनी आजहादी के 75 वर्स का अमरुत महवसों मना रहा है इस साल की 15 अगस की तारीक अपने साथ आजहादी की 75 वी वर्जगांठ लेकर के आ रही है बीटे 75 सालों में भारत ने एक बहतर पुलिस सेवा के निर्मान का प्रयास किया है पुलिस ट्रेनिंग से जुड़े इंफ्रास्रक्टर में भी हाल के वर्षों में बहुत सुधार हुआ है आज जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो युवाओं को देख रहा हूँ जो अगले 25 वर्ष तक भारत में कानून ववस्ता सुनिशित करने में सहवागी होंगे ये बहुत बड़ा दाईत्वा है इसलिए अब एक नई शुरुवात एक नए संकल्प के इरादे के साथ आगे बढ़ना है साथियों मुझे बहुत जानकारी तो नहीं की आप में से कितने लोग दांडी गए हुए है या फिर कितनों ने साबनमती आश्रम देखा है लेकिन मैं आपको 1930 की दांडी यात्रा की याद दिलाना चाहता हूँ गांधी जी ने नमक सत्याग्र के दम पर अंग्रेजी शासन की नीव हिला देने की बात कही थी उन्हाने ये भी कहा था कि जब साधन न्यायपूर्ण और सही होते हैं तो भगवान भी साथ देने के लिए उपस्तित हो जाते हैं साथ्यों एक छोटे से जत्ते को साथ लेकर मात्मा गांधी साबनमती आश्रम से निकल पड़े थे एक एक दिन बित्ता गया और जो लोग जहां थे वो नमक सत्यागर से जुड़ते चले गए 24 दिन बात जब गांधी जी ने दांडी में अपनी यात्रा पुरी की तो पुरे देश एक प्रकार चे पुरा देश उठकर के खड़ा हो गया था कश्मीर से कन्याकुमारी अटक से कटक पूरा हिंदुस्तान चेतन बंत हो चुका था उस मनोभाव को याद करना उस इच्छा सक्ति को याद करिए इसी ललक ने इसी एक जुटना ने भारत की आधादी की लड़ाई को सामुहित्ता की शक्ति से भर दिया था परिवर्तन का वही भाव संकल्प में वही इच्छा शक्ति आज देश आप जैसे युवाओं से मांग रहा है 1930 से 1947 के बीच देश में जो जवार उठा जिस तरह देश का युवाओं आगे बढ़कर आए एक लक्ष के लिए एक जूट होकर पूरी युवाप पीड़ी जूट गई आज यही मनोभाव आपके भीतर भी अपेक्षित है हम सब को इस भाव में जीना होगा इस संकल पर साथ जुड़ना होगा उठ समय देश के लोग खास करके देश की युवाँ स्वराज्य के लिए लड़े थे आज आपको सुराज्य के लड़े लिए जी जान से जुटना है उच समय लोग देश की आजादी के लिए मरने मिटने को तयार थे आज आपको देश के लिए जीने का भाव लेकर आगे चलना है 25 साल बारत जब भारत आजादी के सो वर्ष पूरे होंगे तब हमारी पुलिस सेवा कैसी होगी कितनी ससक्त होगी वो आपके आज के कारियों पर भी निर्भर करेगी आपको वो बुनियाद बनानी है जिस पर 2047 के भव्या अनुसासित भारत की इमारत का निर्माण होगा समय ने इस संकल्प की सिद्धी के लिए आप जैसे युवाओं को चुना है और मैं इसे आप सभी का बहुत बड़ा सवभाग्य मानता हूं आप एक ऐसे समय पर करियर शुरू कर रहे हैं जब भारत हरक्षेत्र हर्स्तर पर ट्रांस्पॉर्मेशन के दौर से गुजर रहा है इसी तरह दस लाग से अधिक आबादी वाले शहरों में कमिश्णर प्रणाली लागू करने को लेकर भी राज्य काम कर रहे हैं अभी तक 16 राज्यों के अनेक शहरों में ये व्यवस्ता लागू की जा चुकी है मुझे विश्वास है कि बाकी जगव भी इसको लेकर सकारात्मक कदम उठाये जाएंगे साथियों पुलीसिंग को फ्यूचरिस्टिक अब प्रभावी बनाने में सामुहिक्ता और संवेदिन सिल्ता के साथ काम करना बहुत जरूरी है इस कोरोना काल में भी हमने देखा है कि पुलीस के साथियों ने किस तरह स्थीतियों को समालने में बहुत बड़ी भूमी का निभाई है कोरोना के खिलाब लड़ाई में हमारे पुलीस कर्मियों ने देश्वास्यों के साथ कंदे से कंधा मिला कर काम किया है इस प्रयास में कई पुलीस कर्मियों को अपने प्राणों की आहुति तक देनी पड़ी है मैं इन सभी जवानों को पुलीस साथियों को आदर पुर्वक सरधान्जली देता हूँ और देश की तरफ से उनके परिवारों के प्रती संबेदना प्रकट करता हूँ साथियों आज आपने जब मैं आपसे बात करते हूँ तो बात करते हूए मैं एक और पक्ष्ण आपके सामने रखना चाहता हूँ आज कल हम देखते हैं कि जहां जहां प्राकुरूतिक आपदा आती हैं कही बाड कही चकरवाती तुभान कही भूसकलन तो हमारे NDRF के साथ ही पूरी मुस्तजिक के साथ वहां नजर आते हैं आपदा के समय NDRF का नाम सुनते ही लोगों में एक विश्वाद जगता है ये साथ NDRF ने अपने बहतरीन काम से बनाई है आज लोगों को ये भरोसा है कि आपदा के समय NDRF के जवान हमें जान की बाजी लगा कर भी बचाएंगे NDRF में भी तो जादारदर पुलिस बसके जवान होते हैं आपके ही साथ ही होते हैं लेकिन क्या यही भावना यही सम्मान समाज में पुलिस के लिए है NDRF में पुलिस के लोग है NDRF को सम्मान भी है NDRF में काम करने वाले पुलिस के जवान को भी सम्मान है लेकिन समाज ही व्यवस्ता वैसा है क्या आखिर क्यों इसका उत्तर आपको भी पता है जन्मानस में ये जो पुलीस का नेगेटिव परसेप्शन बड़ा हुआ है ये अपने आप में बहुत बड़ी चुनावती है कोरोना काल की सुरुवात में महसुस किया गया था कि ये परसेप्शन थोड़ा बड़ा है क्योंकि लोग जब विडियो देख रहे थे सोशल मीडिया में देख रहे थे पुलीस के लोग गरीबों की सेवा कर रहे हैं भुके को खिला रहे हैं कहीं खाना पका करके गरीबों को पहुचा रहे हैं तो एक समाज में पुलीस के तरफ देखने का सोचने का वातरों बदल लेकिन अप्पिर वही पुरान इस्थिती हो गई है आखिर जनता का विश्वास क्यों नहीं बढ़ता है कि सांख क्यों नहीं बढ़ती है साथियों देश की सुरक्षा के लिए कानून व्यवस्ता बनाए रखने के लिए आतंग को मिटाने के लिए हमारे पुलीस के साथ ही अपनी जान तक नुचावर कर देते हैं कई कई दिन तक आप गर नहीं जा पाते हैं त्यहारों में भी आपक्सर आपको अपने परिवार से दुर रहना पड़ता है लेकिन जब पुलीस की इमेज की बात आती है तो लोगों का मनोभाव बदल जाता है पुलीस में आ रही नई पीडी का ये दाईत्व है कि इमेज बदलें पुलीस का ये नेगेटिव परसेप्शन खत्म हो ये आप लोगों को ही करना है आपकी ट्रेनिंग आपकी सोच के बीच बरसों से चली आ रही पुलीस डिपार्टमेंट की जो स्थापित परंपरा है उसने आपका हर रोज आम्रिया सामना होना ही होना है सिस्टिम आपको बदल देता है या आप सिस्टिम को बदल देते हैं ये आपकी ट्रेनिंग, आपकी इच्छा शक्ती और आपके मनोबल पर निर्भर करता है। आपके इरादे कौन से हैं? किन आदर्सों से आप जुड़े हुए हैं? उन आदर्सों की परिपूर्ती के लिए कौन संकल पर लेकर करके आप चल रहे हैं? वो ही मेटर करता हैं आपके विहवार के बाबत में। ये एक तरह से आपकी एक और परिच्छा होगी। और मुझे भरोसा है, आप इससे भी सफल होंगे, जरूर सफल होंगे। साथियों, यहां जो हमारे परोसी देश के युवा अफसर हैं, उनको भी मैं बहुत बहुत सुक्वामनाई देना चाहूँगा। भुटान हो, नेपाल हो, मालबुरुशत हो, हम सभी सिर्फ परोसी नहीं हैं, बलकि हमारी सोच और सामाजिक ताने बाने में भी बहुत समानता है। हम सभी सुख दुख के साथी हैं। जब भी कोई आपदा आती हैं, विपत्ति आती हैं, तो सबसे पहले हमी एक दुसरे की मदद करते हैं। कोरोना काल में भी हमने ये अनुभव किया है। इसलिए आने वले वर्षों में होने वाले विकास में भी हमारी साजेदारी बढ़ना तय है। विशेश रुप से आज जब क्राइम और क्रिमिनल सिमाओं से परे हैं, ऐसे में आपसी तानमेर और ज़्यादा जरूरी है। मुझे विश्वात है कि सरदार पटेल अकेडेमी में बिताये हुए आपके ये दिन, आपके केरियर, आपके नेशनल और सोशल कमिट्मेंट वित्रता को प्रगाण करने में मदद करेंगे। एक बार फिर आप सभी को बहुत-बहुत शुक्त कामना हैं, धन्यवाद। हम सभी आपके हर्दे का भारी हैं कि आपने अपनी अतिव्यस्त जिन चर्यावे से इस समयोप्रत किया। अपचारिक रूप से धन्यवाद क्यापित करने के लिए मैं हर्याना काडर के प्रशिक्षुग अधिकारी श्री गौरव राजपुरोहित को आमंत्रित करती हूँ। जयन श्रीमान, माननिया प्रधान मंत्री महोदे, ग्र rained मंत्री महोदे, ग्रола राज्य मंत्री महोदे, माननिया गर्ह सचव ग्रा सचव improve सीमा प्रबंदन और आज के समारों में उपस्थित समस्त अधिकारी गंड मैं गौरव राजप्रोहित बारत्य पुलिस सेवा के दोजार अठारा बैच का परिविक्षा दीन अधिकारी सरदार वलब बाई पटेल राष्टि पुलिस अकादमी की और से धन्यवाद ग्यापित करते हुए अत्यन्त हर्ष की अनुभूति कर रहा हूँ तो अभी आप सुन रहे थे ट्रेणी आएपिस ऑफिसर्स को प्रधान मिल्ट्री नरेंद मोदी का मंत्र जिसमें उन्होंने बताया कि आगे किस तरह के चालेंजिस हैं किस तरीके से उसको फेस करना है और आने वाले इन अफसरों को ये अफसर जब जाएंगे अपनी अपन बदलाव ये समाज मिला सकते हैं उस बारे में प्रधान मिल्ट्री नरेंद मोदी मंत्र दे रहे थे